नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस एपिसोड में। दोस्तों आज हम बात करेंगे चीकू खाने के ज़बरदस्त फ़ायदों के बारे में। दोस्तों चीकू हमारी प्रकृति द्वारा दिया गया एक ऐसा नायाब तोहफा है। चीकू के फ़ायदे अनेक हैं। चीकू देखने में तो साधारण फल नज़र आता है, परंतु इसका अध्ययन करने से पता चलता है कि इसमें इतने सारे गुण हैं कि यह हमारे शरीर के लिए एक स्वादिष्ट फल होने के साथ साथ एक औषधीय फल का भी प्रतीक बन गया है। चीकू में विटामिन, मिनरल, प्रतिरक्षक गुण, फाइबर, पोषक तत्व जैसे कैल्शियम, फास्फोरस, पोटासियम जैसे तत्व पाए जाते हैं। आज के प्रदूषण युक्त परिवेश में चीकू का उपयोग करके कई सामान्य बीमारियों का इलाज सहज ही कर सकते हैं। दोस्तों आइए आज हम आपको चीकू के फायदे और महत्वपूर्ण गुणों से परिचित कराएंगे। इस फल का रंग हल्का भूरा होता है। इसके सामान्य गुणों की बात करें तो इसका स्वाद मीठा होता है। यह शीतल, पौष्टिक और भोजन के प्रति रुचि बढ़ाने में सहायक होता है। यह बीजनीय भोज्य के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। यह पचने में भारी होता है। इसमें शर्करा की मात्रा ज़्यादा होती है। यदि सुबह और रात के भोजन के बाद एक चीकू को नियमित सेवन किया जाए तो हमारी बहुत सी परेशानियों का इलाज हम स्वयं ही घर बैठकर कर सकते हैं। दोस्तों आइए जानते हैं चीकू खाने के फ़ायदों के बारे में। चीकू के लाभ हैं विटामिन ए और विटामिन सी से भरपूर। दोस्तों क्या आप जानते हैं कि प्रतिदिन एक चीकू के सेवन से आप आंख के डॉक्टर के खर्च से बच सकते हैं। हो सकता है आपको लगे कि हम अतिशयोक्ति ही कर रहे हैं, पर यह सही है। चीकू में विटामिन ए और विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन ए आपकी आंखों के लिए लाभदायक होता है और विटामिन सी आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत कर त्वचा की रक्षा करता है। साथ ही साथ आपके दिल से संबंधित विकारों को भी दूर करता है। चीकू के फायदे ऊर्जा के लिए, इसमें प्राकृतिक फ्रुक्टोज और सुक्रोज पाए जाते हैं जो आपके शरीर को ज़रूरी ऊर्जा उपलब्ध कराते हैं। यदि आपका दिन अधिक व्यस्तता वाला हो तो आप घर से निकलने से पहले चीकू का सेवन कर सकते हैं, जो आपको सामान्य से अधिक ऊर्जा प्रदान करता है। चीकू खाने के फायदे प्रतिरक्षा तंत्र में। दोस्तों नियमित रूप से चीकू को खाने से हमारे शरीर के लिए उपयोगी एक प्रतिरक्षा कवच का निर्माण होता है, जो हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूती प्रदान करता है।
दोस्तों, चीकू के गुण पाचन में सहायक। भारत के शहरी क्षेत्रों में पाया गया है कि यहाँ के लोगों में पाचन प्रणाली से संबंधित बीमारियों का प्रतिशत बहुत अधिक है, जिससे चिड़चिड़ापन, आंत की परेशानी और कब्ज जैसे लक्षण देखने को मिलते हैं। चीकू में फाइबर बहुत ही अधिक मात्रा में पाया जाता है, जो पाचन प्रणाली के लिए लाभदायक होता है, जिससे कब्ज जैसी परेशानियों से बचा जा सकता है। दोस्तों, चीकू के फायदे कैंसर से बचने में। चीकू में विटामिन ए, बी और विटामिन सी के अलावा फाइबर भी अचूर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो ऑक्सीडेंट के साथ साथ से संबंधित होता है। चीकू का नियमित सेवन मुंह के कैंसर को रोकने में उपयोगी होता है। दोस्तों, चीकू खाने के फायदे हड्डियों के लिए। आप जानते हैं कि चीकू फल स्वादिष्ट होने के साथ साथ कैल्शियम, फास्फोरस और लौह से भरपूर होते हैं, जो आपकी हड्डियों को मजबूत बनाते हैं। अगर आप चीकू को नियमित रूप से खाते हैं तो आगे चलकर आपको अन्य कैल्शियम की पूरक गोलियां लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें iron, folate, calcium, magnesium, potassium, zinc, तांबा, फास्फोरस, सेलेनियम आदि खनिज सम्मिलित होते हैं, जो शरीर की हड्डी के लिए एक चौथाई के निर्माण के लिए आवश्यक होते हैं। दोस्तों, चीकू खाकर करें रक्तचाप का नियंत्रण। चीकू में उपलब्ध पोटासियम रक्तचाप को कम करने और मैग्नीशियम रक्त परिसंचरण को नियंत्रित करने का काम करता है। उसके साथ इसमें उपस्थित लौह तत्व एनीमिया के इलाज के लिए महत्वपूर्ण होते हैं, इसलिए आप चीकू को खाकर अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों, यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि वह भी इस जानकारी का लाभ उठा सकें। दोस्तों, आज के एपिसोड में बस इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड में फिर मुलाकात होगी एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।